तिम इंडिया के सालामी बलेबाज रोहित शर्मा ने आस्ट्रेलिया के खिलाब शुरू होने वाली टेस्ट सीरीज के लिए फिट साबित होने की बात सामने आई थी पहला टेस्ट मैठ बीट चुका है भारत हार गया BCCI ने इस बात की पुष्टी की थी कि रोहित ने फिटनेस टेस्ट पास कर लिया और वो अस्ट्रेलिया में टीम से टूटने के लिए तयार है और रोहित का कॉरिंटाइन भी 15 दिन से पहले काया याने कि 14 दिन का रख गया BCCI ने एक बयान में लिखा था कि बाती टीम के बलिबाज रोहित शर्मा ने बैंगलोर में NCA आने की नाशनल क्रिकेट अकैडमी में अपनी रियाब प्रक्रिया पूरी कर ली है और वो फिट है बयान में कहा गया NCA की मेडिकल टीम रोहित की फिजिकल फिटनेस से पूरी तरह संतुष्ट है मेडिकल टीम ने उन्हें बलिबाजी, फील्डिंग और विक्टो के बीच दौड जैसे पैमानों पर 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 रखा है और उनकी इस्थिती से वो संतुष्ट है उन्हें अला कि अपनी ताकत पर काम करना होगा आस्ट्रेलिया पहुँचने पर वो दो सब्ता के लिए क्वारेंटाइन है और फिर वो टीम से जोड़ सकती लेकिन टेश्ट रंपला के आखरी दो मैचों में उनके खेलने पर फैसला अब अलग तरीके से लिया जाना है दरसल मेडिकल दल दौरा फिर से आकलन रोचर्मगर किया जाएगा बिसी सी आई से जारी बयान में नहागा अस्टेलिया में दो सब्ता के प्रिथकवास याने क्वारेंटाइन के लिए उन्हें एक विस्ट्रिक कारिकरम दिया गया है और कुछी दिन में वो क्रिकेट दिलने के लिए लौट गए जिससे अटकलो का दौर शुरू हो गया इसके बाद रोचर्मगर टेस्टी में शामल कर लिया गया